कूदे जो पीएससी में होगे बाबा, दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
हेलो फ्रेंड्स, मैं विनय सिंह राजपूत एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका हमारे टॉप एमसीक्यू सीरीज में, जिसमें हम एमसीक्यू के माध्यम से क्या करा रहे हैं, आपके संपूर्ण cgpsc प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी करा रहे हैं। इसके तहत पिछले वीडियो में आपने देखा था छत्तीसगढ़ के अंतर्गत पर्वतीय क्षेत्र, जिसमें हमने छत्तीसगढ़ के उत्तर और मध्य तक के पर्वतीय क्षेत्रों का क्या कर लिया था, अध्ययन कर लिया था। आगे आज का जो हमारा टॉपिक है वह है दंडकारण्य के पर्वतीय क्षेत्र या बस्तर संभाग के पर्वत और पठार। आगे चलेंगे, इसी पर चर्चा करेंगे। मैंने आपको बताया था कि पहले वाले जो वीडियो है हमारे, ठीक है, उसी में हमने आपको क्या बताया था कि हम संपूर्ण cgpsc प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी क्या कराएंगे आपको एमसीक्यू के माध्यम से, और एमसीक्यू में कैसे, तो एमसीक्यू को डिटेल एक्सप्लेन करके हम आपको बताएंगे। चलते हैं अपने क्वेश्चंस की ओर। आज का हमारा पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। क्या बोला जा रहा है, रावघाट पहाड़ी के विषय में कौन सा कथन असत्य है। ठीक है, क्या बोला जा रहा है, रावघाट पहाड़ी के बारे में कौन सा कथन जो है वह असत्य है। ठीक है, पहला क्या बोल रहा है, रावघाट पहाड़ी अबूझमाड़ पहाड़ी के उत्तर पूर्व दिशा में स्थित है। ठीक है, कौन सी दिशा में, उत्तर पूर्व दिशा में स्थित है। दूसरा, पहाड़ी लौह अयस्क के भंडार हेतु प्रसिद्ध है। तीसरा, यहाँ के लौह अयस्क को एनएमडीसी उपयोग करता है। और चौथा बोला जा रहा है इस पहाड़ी का अधिकांश भाग कांकेर जिले में है। ठीक है, इसमें से आपको क्या ध्यान रखना है कि कौन सा कथन जो है वह असत्य है। ठीक है, अपने को क्या ध्यान देना है कि जो कौन सा अपना कथन है वो क्या है, असत्य है। गलत कथन को ध्यान में देना है। अब गलत कथन कब जान पाएंगे हम, जब हम रावघाट पहाड़ी के बारे में क्या कर पाएंगे, अध्ययन कर पाएंगे। ठीक, तो पहले रावघाट पहाड़ी के बारे में हम थोड़ी सी बेसिक जानकारी ले लेते हैं। जैसे कि आप देखें, मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था कि जो रावघाट की पहाड़ी है वो आपका किस जिले में है।
तो हमने देखा था कि जो रावघाट की पहाड़ी है वो यहां पर कांकेर एवं नारायणपुर जिले में क्या है, विस्तृत है। ठीक है, लेकिन इस पहाड़ी का जो मैक्सिमम हिस्सा है वो कहां पर है, तो वो है कांकेर जिले में। ठीक है, कांकेर जिले में क्या है, इस पहाड़ी का मैक्सिमम हिस्सा है। ठीक, ये जो आपका संपूर्ण बस्तर संभाग है, है ना, इस बस्तर संभाग के अंतर्गत ये वाला जिला आपका है कांकेर, और कांकेर से नीचे ये क्या आपका नारायणपुर। ठीक है, और नारायणपुर के अंतर्गत क्या है आपका अबूझमाड़ की एक पहाड़ी भी है, है ना। तो बात करें जब हम रावघाट पहाड़ी के बारे में, रावघाट पहाड़ी, तो रावघाट पहाड़ी किसका भाग है, तो ये जो रावघाट की पहाड़ी है ये दंडकारण्य के पठार का भाग है। ठीक है, किसका भाग है, दंडकारण्य के पठार का भाग है। अब हमको पता है जब हम प्राकृतिक विभाजन पढ़ रहे थे तो जहां पर भी दंडकारण्य का, जितने क्षेत्रों में दंडकारण्य का पठार विस्तृत है पूरे बस्तर संभाग के अंतर्गत, वहां पर मुख्य रूप से कौन सी चट्टान पाई जाती है, तो धारवाड़ चट्टान पाई जाती है। ठीक है, कौन सी चट्टान पाई जाती है, तो धारवाड़ चट्टान पाई जाती है। और धारवाड़ चट्टान जहां पर भी होगा वहां पर नेचुरली या प्राकृतिक रूप से कौन सा एक खनिज मिलेगा आपको, तो लौह अयस्क हमको प्राप्त होगा। आयरन और क्या होगा हमको यहां से प्राप्त होगा। ठीक है, जहां पर भी धारवाड़ चट्टान है वहां पर नेचुरली कौन सा मिनरल्स आपको मिलेगा, कौन सा प्राकृतिक खनिज आपको प्राप्त होगा, तो लौह अयस्क आपको प्राप्त होगा। अब ये जो लौह अयस्क है जो दंडकारण्य के पठार के अंतर्गत रावघाट की पहाड़ी पर है, इस लौह अयस्क का उपयोग, इस लौह अयस्क का जो उपयोग है ये करता है बीएसपी। ठीक है, कौन करता है, बीएसपी करता है। बीएसपी मतलब भिलाई स्टील प्लांट। ठीक है, कौन सा करता है, भिलाई स्टील प्लांट करता है। ठीक है, इसका उपयोग कौन करता है, तो भिलाई स्टील प्लांट करता है। भिलाई स्टील प्लांट रावघाट से पहले जो दल्ली राजरा की पहाड़ी है वहां से क्या कर रहा था, अपने लोहे की आपूर्ति पूरी कर रहा था, परंतु अब दल्ली राजरा की पहाड़ी से जो बीएसपी है उसके लोहे की आपूर्ति क्या नहीं हो पा रही है, पूरी नहीं हो पा रही है। इसलिए बीएसपी अब अगला अपना क्षेत्र किसको निर्धारित किया है, तो रावघाट की पहाड़ी को किया है। और वर्तमान में ये बीएसपी जो है ये क्या कर रहा है, रावघाट की पहाड़ी से लौह अयस्क का उपयोग कर रहा है। क्लियर है। अब आगे आते हैं अपन अपने क्वेश्चंस की ओर। रावघाट पहाड़ी के संबंध में जो हमने कथन यहां पर बनाए थे, ठीक है, उस पर चर्चा करते हैं। ठीक, तो जो रावघाट की पहाड़ी है वो क्या बोला जा रहा है, अबूझमाड़ पहाड़ी के उत्तर पूर्व दिशा में है। ठीक, अगर हम देखें यहाँ पे, अगर छत्तीसगढ़ के दक्षिणी भाग या बस्तर संभाग को अपन देखें तो आपको पता है कि ये जो जिला है आपका क्या है, ये कांकेर है, है ना। और कांकेर में यहां पर क्या है, रावघाट की पहाड़ी है। कांकेर के नीचे आपका कौन सा जिला आता है, तो ये नारायणपुर जिला आता है। और नारायणपुर जिले के अंतर्गत क्या है आपका, एक पहाड़ है जिसका नाम है अबूझमाड़ की पहाड़ी। ठीक है, तो कांकेर के नीचे क्या है आपका, अबूझमाड़ की पहाड़ी नारायणपुर जिले में। तो इसमें पूछा क्या जा रहा है आपको, रावघाट की पहाड़ी के उत्तर में, सॉरी रावघाट की जो पहाड़ी है ये अबूझमाड़ पहाड़ी के उत्तर पूर्व दिशा में स्थित है। तो आप यहां पर देख सकते हैं कि जो रावघाट की पहाड़ी है वो कहां पर है, तो अबूझमाड़ के उत्तर पूर्व दिशा में क्या है, स्थित है। इस बात की पुष्टि यहां पर हो रही है। तो पहला कथन क्या है आपका, बिल्कुल सही है। ठीक है कि रावघाट जो पहाड़ी है वो अबूझमाड़ पहाड़ी के कहां पर है, उत्तर पूर्व दिशा में है। ठीक, दूसरा क्या बोला जा रहा है, पहाड़ी लौह अयस्क के भंडार हेतु प्रसिद्ध है। अभी ही हमने देखा कि ये जो पहाड़ी है किसका भाग, तो दंडकारण्य का भाग। दंडकारण्य का भाग तो कौन सा चट्टान, धारवाड़ चट्टान। धारवाड़ चट्टान जहां पर भी होगा वहां पर प्राकृतिक रूप से कौन सा खनिज, तो लौह अयस्क प्राप्त होगा। तो इस पहाड़ी से में क्या है, लौह अयस्क का भंडार है। यह जो पहाड़ी है वो लौह अयस्क के भंडार हेतु क्या है, प्रसिद्ध है। तीसरा क्या बोल रहा है, यहाँ के लौह अयस्क को एनएमडीसी उपयोग करता है। तो हमने क्या देखा था, एनएमडीसी उपयोग नहीं करता। यहाँ के लौह अयस्क को कौन उपयोग करता है, तो यहाँ के लौह अयस्क को भिलाई स्टील प्लांट बीएसपी उपयोग करता है। क्लियर है। और चौथा इसको क्या बोल रहा है, इस पहाड़ी का अधिकांश भाग कांकेर जिले में है। बिल्कुल सही है, हमने देखा था कि इस पहाड़ी का जो अधिकांश भाग है वो कहां पर है, कांकेर जिले में है, परंतु कुछ भाग इसका नारायणपुर में भी है। क्लियर। क्या पूछ रहे हैं अपने को, असत्य कथन पूछ रहे हैं। तो यहां पर असत्य कथन क्या हो जाएगा आपका, कि यहां के लौह अयस्क को एनएमडीसी उपयोग करता है। ये क्या है, इसका असत्य कथन है। ठीक है, ये क्या है आपका, असत्य कथन है। ठीक है, सी क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा कि यहां के लौह अयस्क को एनएमडीसी उपयोग करता है। एनएमडीसी करता है क्या, नहीं करता। कौन करता है, तो वो करता है भिलाई स्टील प्लांट। ठीक है, एनएमडीसी का फुल फॉर्म बताएंगे आप मुझे कमेंट सेक्शन में, और साथ ही एनएमडीसी की कौन कौन सी शाखा कब कब किस किस स्थान पर स्थापित हुई, इसको भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। आगे बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चंस की ओर। अपना दूसरा क्वेश्चन है, बस्तर के पठार के संबंध में कथनों पर विचार करें। क्या बोला जा रहा है, बस्तर के पठार के संबंध में कथन को आपको क्या करना है, विचार करना है। किसके बारे में, तो बस्तर के पठार के बारे में, है ना। पहला क्या बोल रहा है, यह पठार बस्तर एवं सुकमा जिले में विस्तृत है। क्या बोल रहा है, यह जो पठार है यह बस्तर और सुकमा जिले में विस्तृत है। दूसरा बोल रहा है बस्तर पठार के अंतर्गत सुकमा जिले में दरभा घाटी है। तीसरा क्या बोल रहा है, झीरम घाटी इस पठार का हिस्सा है। और चौथा क्या बोल रहा है, झीरम घाटी बस्तर जिले में है। झीरम घाटी क्या बोल रहा है, बस्तर जिले में है। तो देखते हैं, चर्चा करते हैं इसके बारे में। ठीक है, ये जो आपका दंडकारण्य का पठार है, है ना, इस दंडकारण्य के पठार के अंतर्गत जो आपका सुकमा जिला है और सुकमा के अलावा जो बस्तर जिला है, यहीं पर क्या है, दंडकारण्य के पठार का विस्तार है। सुकमा और बस्तर जिले के अंतर्गत क्या है, दंडकारण्य के पठार का विस्तार है। यह कथन बिल्कुल सही हो रहा है। ठीक, दूसरा क्या बोल रहा है, बस्तर के पठार के अंतर्गत सुकमा जिले में दरभा घाटी है। तीसरा क्या बोल रहा है, झीरम घाटी इस पठार का हिस्सा है। और चौथा क्या बोल रहा है, झीरम घाटी बस्तर जिले में है। तो ये जो कथन आप देख रहे हैं, एक क्या दरभा घाटी और दूसरा क्या झीरम घाटी, ये दोनों सही हैं। जो बस्तर का आपका पठार है इसके अंतर्गत दरभा घाटी और झीरम घाटी प्रमुख घाटियां हैं। ठीक है, दरभा और झीरम क्या है, प्रमुख घाटियां हैं। लेकिन ये जो दरभा घाटी है ये कहां पर है, ये बस्तर जिले में है। दरभा घाटी कहां है, तो बस्तर जिले में है। और जो झीरम घाटी है ये सुकमा जिले में है। झीरम घाटी कहां पर है, तो झीरम घाटी आपका सुकमा जिले में है। अब आपको सभी चीजें क्लियर हो गई। ठीक है, पहला कथन क्या हो गया यहाँ पे, यह पठार बस्तर एवं सुकमा जिले में विस्तृत है। ठीक है, बिल्कुल सही है, बस्तर और सुकमा जिले में क्या है, यह पठार विस्तृत है। दूसरा क्या, बस्तर पठार के अंतर्गत सुकमा जिले में दरभा घाटी है। सुकमा जिले में है क्या दरभा घाटी? गलत। दरभा घाटी कहां पर है आपका, बस्तर जिले में। तो दूसरा ऑप्शन क्या हो जा रहा है यहाँ पे, गलत। जो दूसरा कथन है क्या हो जा रहा है, गलत हो जा रहा है। तीसरा क्या बोल रहा है, झीरम घाटी इस पठार का हिस्सा है। झीरम घाटी है हिस्सा, बिल्कुल है। झीरम घाटी सुकमा के अंतर्गत बस्तर पठार का क्या है, हिस्सा है। तो तीसरा कथन क्या हो रहा है, सही हो रहा है। झीरम घाटी बस्तर जिले में है, तो क्या बस्तर जिले में है? बिल्कुल नहीं। झीरम घाटी कहां पर है, तो सुकमा जिले में है, है ना। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, 2 और 3 क्या है, सही है। ठीक है, सॉरी 1 और 3 क्या है आपका, सत्य है। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ए क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। यह बस्तर पठार, जो बस्तर पठार है वो सुकमा एवं बस्तर जिले में विस्तृत है और झीरम घाटी इस पठार का हिस्सा है। ये क्या हो जाएगा, पहला और तीसरा इसका आंसर हो जाएगा। पहला और तीसरा कथन सत्य है और जो दूसरा कथन है सुकमा जिले में दरभा घाटी है, ये गलत है। सुकमा जिले में झीरम घाटी है और बस्तर जिले में क्या है आपका, दरभा घाटी है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे अपने अगले क्वेश्चन की ओर। केशकाल घाटी के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? ठीक, केशकाल घाटी के संबंध में क्या करना है आपको, असत्य कथन जानना है। पहला ऑप्शन क्या बोल रहा है, इस घाटी में बॉक्साइट मुख्य खनिज है। इस घाटी में क्या है, बॉक्साइट जो है वो मुख्य खनिज है। दूसरा, इस घाटी को बस्तर का प्रवेश द्वार नहीं कहते हैं। तीसरा, इस घाटी में उच्च किस्म के सालवन पाए जाते हैं। और चौथा, यह घाटी बस्तर संभाग के उत्तर पूर्व दिशा में है। यह घाटी क्या है, बस्तर संभाग के उत्तर पूर्व दिशा में है। चलो पहले केशकाल घाटी को ही पढ़ लेते हैं, फिर इस कथन पर हम क्या करेंगे, चर्चा करेंगे। क्या पढ़ना है अपने को, केशकाल घाटी।
केशकाल घाटी, ठीक। केशकाल की जो घाटी है इसका विस्तार कहां पर है? तो विस्तार हमको पता है कहां पर है, कोंडा गांव में है। ठीक है, कहां पर है? तो कोंडा गांव में है। ठीक, एक मैप बना लेते हैं यहीं पर हम छोटा सा। ठीक, ये क्षेत्र क्या हो गया, ये आपका गरियाबंद है। गरियाबंद से नीचे ये धमतरी, और धमतरी के नीचे ये क्या हो गया आपका कोंडा गांव। और इस कोंडा गांव में क्या है आपका, केशकाल की घाटी है। इस कोंडा गांव में कौन सी एक घाटी, तो केशकाल की घाटी, केशकाल घाटी है ना। तो कोंडा गांव में कहा इसका विस्तार। दूसरा आपको क्या जानना है कि ये जो केशकाल घाटी है, अब इसको आपको दो तरीके से जानना है। पहला छत्तीसगढ़ के सापेक्ष, छत्तीसगढ़ के सापेक्ष पूछे तो केशकाल घाटी की दिशा क्या होगी? तो केशकाल घाटी की दिशा होगी दक्षिण पूर्व। केशकाल घाटी की दिशा छत्तीसगढ़ के सापेक्ष आपको पूछा जाए तो क्या होगी इसकी दिशा? दक्षिण पूर्व होगी। लेकिन अगर आपको यही चीजें पूछी जाए बस्तर संभाग के सापेक्ष, ठीक है, किसके सापेक्ष? तो बस्तर संभाग के सापेक्ष अगर पूछा जाए तो इसकी जो स्थिति है वो क्या होगी? इसकी स्थिति होगी उत्तर पूर्व। ठीक है, बस्तर संभाग के सापेक्ष क्या होगी इसकी स्थिति? उत्तर पूर्व होगी। और केशकाल घाटी जो है वो छत्तीसगढ़ के सापेक्ष कौन सी दिशा में है? तो दक्षिण पूर्व में है। क्लियर? तो इसकी दिशा ध्यान में रखना है आपको, क्या है इसकी दिशा। दिशा के बारे में क्या, अगर आपको छत्तीसगढ़ के सापेक्ष पूछे तो कहां पर आएगा ये? दक्षिण पूर्व दिशा में आएगा। ठीक है, और अगर आपको पूछे दंडकारण्य, दंडकारण्य या बस्तर संभाग के सापेक्ष पूछे तो ये आपको कहां पर मिलेगा? उत्तर पूर्व दिशा में ये मिलेगा। ठीक है, ये जो केशकाल घाटी है यहां पर मुख्य रूप से खनिज में बॉक्साइट प्राप्त होता है, बॉक्साइट प्राप्त होता है। साथ ही केशकाल घाटी के अंतर्गत जो घाटी है इस घाटी में कुल 12 मोड़ हैं। ठीक है, कितने टर्निंग्स हैं इसमें? तो कुल 12 मोड़, 12 टर्निंग्स हैं इसमें। और ये जो घाटी है इसकी लंबाई कुल 5 किलोमीटर है। कुल कितने किलोमीटर है? तो कुल 5 किलोमीटर है। साथ ही ये जो 12 मोड़ आपको दिख रहे हैं इसके छठवें मोड़ पर, ठीक है, कौन से मोड़ पर? छठवें मोड़ पर तेलिन माता का मंदिर है। ठीक है, किसका मंदिर है? तो तेलिन माता का मंदिर है, तेलिन माता का मंदिर है ना। और तेलिन माता का मंदिर होने के कारण ये जो घाटी है ये तेलिन घाटी भी कहलाती है। ठीक है, क्या कहलाता है? तेलिन घाटी भी ये जो घाटी है कहलाती है। केशकाल घाटी का एक अन्य नाम क्या? तो तेलिन घाटी। इसके अलावा ये जो केशकाल घाटी है ये यहां पर उच्च किस्म के, केशकाल घाटी में उच्च किस्म के सालवन पाए जाते हैं। ठीक है, क्या पाए जाते हैं? उच्च किस्म के सालवन पाए जाते हैं। ठीक, इसके अलावा ये जो केशकाल की घाटी है इसको विभाजक पर्वत भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? विभाजक पर्वत। क्यों विभाजक पर्वत कहा जाता है? तो ये जो केशकाल घाटी है आपका, इस केशकाल घाटी से छत्तीसगढ़ के अंतर्गत महानदी अपवाह तंत्र, महानदी अपवाह तंत्र एवं गोदावरी अपवाह तंत्र, गोदावरी इंद्रावती अपवाह तंत्र, रिवर ड्रेनेज सिस्टम क्या होता है? पृथक होता है। ठीक, केशकाल घाटी के कारण महानदी अपवाह तंत्र एवं गोदावरी नदी अपवाह तंत्र क्या होता है? पृथक होता है। साथ ही ये जो केशकाल घाटी है ये छत्तीसगढ़ के दो मुख्य प्राकृतिक प्रदेश, ठीक है, छत्तीसगढ़ के क्या दो मुख्य प्राकृतिक प्रदेश, पहला छत्तीसगढ़ का मैदान या महानदी बेसिन, छत्तीसगढ़ का मैदान एवं दंडकारण्य के पठार को भी क्या करता है? पृथक करता है, दंडकारण्य का पठार। ठीक है, इन दोनों को भी क्या करता है? ये पृथक करता है, दोनों को क्या करता है? विभाजित करता है। इसलिए इसे क्या कहा जाता है? विभाजक पर्वत भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये महानदी अपवाह तंत्र एवं गोदावरी नदी अपवाह तंत्र के मध्य क्या करता है? विभाजन करता है। ठीक है, इसी केशकाल घाटी के कारण जो महानदी है ये मध्य से लेकर पूर्व तक प्रवाहित होती है और जो इंद्रावती नदी है या जो गोदावरी अपवाह तंत्र है वो इस घाटी के कारण छत्तीसगढ़ के मध्य उत्तर क्षेत्र में नहीं आ पाती और दंडकारण्य क्षेत्र में ही क्या होती है? प्रवाहित होती है। इसलिए इसको क्या बोलते हैं? विभाजक पर्वत भी बोलते हैं। क्लियर है केशकाल घाटी के संबंध में ये सारी चीजें? ठीक, पढ़ते हैं अब अपने क्वेश्चंस की ओर। ठीक है, क्या क्वेश्चन आपको पूछा गया था? तो केशकाल घाटी के संबंध में कौन सा कथन असत्य है बोल रहा है। ठीक है, क्या बोल रहा है? इस घाटी में बॉक्साइट मुख्य खनिज है। तो अभी हमने देखा कि हाँ बॉक्साइट क्या है, इस घाटी के अंतर्गत मुख्य खनिज है।
दूसरा क्या बोल रहा है, इस घाटी को बस्तर का प्रवेश द्वार नहीं कहते, यही गलत है। इस घाटी को बस्तर का प्रवेश द्वार कहते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं इस घाटी को? बस्तर का प्रवेश द्वार कहते हैं। इसी घाटी से आप पार कर कर क्या निकलेंगे, बस्तर में प्रवेश करेंगे। ठीक है, इस घाटी में उच्च किस्म के सालवन पाए जाते हैं, सही, अभी देखा हमने कि इस घाटी के अंतर्गत क्या है, उच्च किस्म का सालवन पाया जाता है। साथ ही यह घाटी बस्तर संभाग के उत्तर पूर्व में है, अभी बताया मैंने बस्तर संभाग है ना, बस्तर संभाग के कौन सी दिशा में है ये, उत्तर पूर्व दिशा में है, है ना। और यही छत्तीसगढ़ के सापेक्ष पूछ देता तो दक्षिण पूर्व दिशा ये हो जाता। तो ये कथन भी क्या है, बिल्कुल सही है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा असत्य कथन में, इस घाटी को बस्तर का प्रवेश द्वार नहीं कहते, ये क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, आंसर क्या होगा, बी। ठीक है, क्यों? क्योंकि इस घाटी को बस्तर का प्रवेश द्वार कहते हैं। क्लियर, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अबूझमाड़ पर्वत बस्तर संभाग के किस दिशा में है? ठीक है, क्या पूछ रहा है आपको, बस्तर संभाग के किस दिशा में है। ठीक, तो ये जो आपका बस्तर संभाग है, है ना, इसमें ये जिला क्या हो गया आपका, कांकेर, फिर ये क्या है, नारायणपुर, और ये क्या है, बीजापुर, सुकमा, बस्तर, और ये आपका क्या हो जाएगा फिर कोंडा गांव। ठीक है, ये क्या हो जाएगा आपका, कोंडा गांव, है ना। अब अगर आप देखें यहां पे तो बस्तर संभाग के अंतर्गत किस दिशा में आपको समझ में आ रहा है, नारायणपुर पश्चिम दिशा में समझ आ रहा है, मध्य पश्चिम के अंतर्गत। तो अबूझमाड़ पहाड़ी बस्तर संभाग के किस दिशा में हो जाएगा, पश्चिम दिशा में हो जाएगा। ठीक है, बस्तर संभाग के किस दिशा में हो जाएगा, पश्चिम दिशा में हो जाएगा। लेकिन यहीं पर अगर बोल दे कि छत्तीसगढ़ के सापेक्ष किस दिशा में है अबूझमाड़ की पहाड़ी, तो छत्तीसगढ़ के सापेक्ष ये जो अबूझमाड़ की पहाड़ी है ये दक्षिण पश्चिम दिशा में है। ठीक है, छत्तीसगढ़ के सापेक्ष किस दिशा में है, दक्षिण पश्चिम दिशा में। लेकिन बस्तर संभाग या दंडकारण्य के सापेक्ष ये कौन सी दिशा में हो जाएगा, पश्चिम दिशा में हो जाएगा। इसलिए इस क्वेश्चन का आपका आंसर क्या होगा, पश्चिम दिशा। आंसर क्या होगा, ए। क्लियर। चलो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अबूझमाड़ पहाड़ी के विषय में कथनों पर विचार करें। ठीक है, क्या करना है, अबूझमाड़ पहाड़ी के विषय में कथनों पर आपको विचार करना है। पहला क्या बोल रहा है, यह बस्तर पठार का सबसे अधिक ऊंचाई वाला क्षेत्र है। दूसरा बोल रहा है इस पहाड़ी से गुडरा एवं जाटलूर नदी निकलती है। तीसरा बोल रहा है छत्तीसगढ़ का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान, इसलिए छत्तीसगढ़ का मासिनराम कहते हैं। और चौथा बोल रहा है यहाँ खुरसेल घाटी में उच्च किस्म के सालवन पाए जाते हैं। ठीक है, खुरसेल घाटी में क्या हो जाए, उच्च किस्म के सालवन पाए जा रहे हैं। इसमें से आपको क्या जानना है, कौन सा कथन सत्य नहीं है जानना, मतलब अपने को असत्य कथनों पर क्या करना है, विचार करना है। चलो पहले अबूझमाड़ की पहाड़ी पढ़ते हैं।
अबूझमाड़ पहाड़ी, ठीक है। ये जो अबूझमाड़ की पहाड़ी है, इस अबूझमाड़ की पहाड़ी का विस्तार कहां पर? तो नारायणपुर में। विस्तार कहां है? नारायणपुर मैक्सिमम क्षेत्र प्लस बीजापुर, बीजापुर में इसके कुछ क्षेत्र क्या है? विस्तृत है, ठीक है। मैक्सिमम क्षेत्र कहां पर है? तो नारायणपुर में है, ठीक। इस अबूझमाड़ पहाड़ी की अगर आपको दिशा पूछे तो आप बता लेंगे आराम से। अब दिशा आपको कहां पर ध्यान रखना है? अगर छत्तीसगढ़ के सापेक्ष पूछ दे तो क्या बताएंगे आप? दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम। और बस्तर संभाग के सापेक्ष पूछ दे तो बस्तर संभाग के सापेक्ष आप क्या बताएंगे? मध्य पश्चिम या पश्चिम। क्लियर। इसके अलावा जो अबूझमाड़ की आपकी पहाड़ी है, ठीक है, ये अबूझमाड़ की पहाड़ी सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है, ठीक है। छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है, सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है ना। और सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान होने के कारण इसको छत्तीसगढ़ का चेरापूंजी कहते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं? चेरापूंजी बोलते हैं। क्लियर है। सर्वाधिक वर्षा बोल रहा है तो कितना वर्षा होता है? तो यहां पर मैक्सिमम 187 सेंटीमीटर वर्षा होता है, ठीक। इसके अलावा ये जो पहाड़ी है यहां पर एक घाटी पाई जाती है जिसको अपन बोलते हैं खुरसेल घाटी, ठीक है। कौन सी घाटी? खुरसेल घाटी, है ना। और ये खुरसेल घाटी जो है, इस खुरसेल घाटी पर उच्च किस्म के सागौन वन पाए जाते हैं, ठीक है। क्या पाया जा रहा है? उच्च किस्म का सागौन वन पाया जा रहा है, उच्च किस्म का सागौन वन यहां पर अपने को प्राप्त होता है, ठीक है। अब ये जो अबूझमाड़ है इसका अर्थ क्या होता है? अर्थ, अबूझमाड़ का अर्थ, ठीक है। अब तो अबूझमाड़ जो है आपका दो शब्दों से मिलकर बना है। पहला क्या? अबूझ, और दूसरा क्या? माड़, ठीक है। कौन से दो शब्दों से मिलकर बना है? तो अबूझ और माड़, इन दो शब्दों से मिलकर बना है आपका क्या? अबूझमाड़, ठीक है। इसमें अबूझ का मतलब होता है जिसे समझा ना जा सके, जिसे समझा ना जा सके, जिसे समझा ना जा सके, अबूझ का अर्थ क्या होता है? जिसे समझा ना जा सके, जिसे बूझा ना जा सके, है ना। बूझे तो जाने ऐसा बोलते हैं हम, तो जिसको बूझा ना जा सके, जिसको समझा ना जा सके, वो क्या है? अबूझ है। और माड़ का अर्थ होता है पर्वत। माड़ का अर्थ क्या होता है? पर्वत होता है। ठीक है, तो ऐसा क्षेत्र या ऐसा पर्वतीय क्षेत्र जिसको समझा ना जा सके या रहस्यमयी जंगली पहाड़ी क्षेत्र क्या कहलाता है? अबूझमाड़ कहलाता है। क्लियर है यहां तक, समझ में आ गया? ठीक। इसके अलावा ये जो अबूझमाड़ है, यहां से नदी, तो दो प्रमुख नदियां हैं इसकी, एक है गुडरा नदी जो यहां से उद्गम होती है, गुडरा नदी, और दूसरा है जाटलूर नदी, जाटलूर नदी, दूसरा क्या है? जाटलूर नदी। ये दो क्या है? प्रमुख नदियां हैं जो अबूझमाड़ की पहाड़ी से निकलती है। क्लियर हो गया है बात? ठीक है, चलो अब चलते हैं हम अपने क्वेश्चंस की ओर। ठीक, क्वेश्चन क्या है अपना? अबूझमाड़ पहाड़ी के विषय में कथनों पर विचार करना है। ये क्या बोला जा रहा है? ये बस्तर पठार का सबसे अधिक ऊंचाई वाला क्षेत्र है, बिल्कुल सही है। ये बस्तर पठार का क्या है? सबसे अधिक ऊंचाई वाला क्षेत्र है, और इसकी जो हाइट है ना, वो है 1076 मीटर। ठीक है, हाइट कितनी है? 1076 मीटर, और ये बस्तर के पठार का सबसे अधिक ऊंचाई वाला क्षेत्र है। ठीक है, दूसरा, बस्तर पठार की बात की जा रही है ना, दंडकारण्य के पठार की बात नहीं की जा रही, संपूर्ण दंडकारण्य की बात नहीं की जा रही है, सिर्फ बस्तर पठार की बात की जा रही है यहाँ पे। दूसरा, इस पहाड़ी से गुडरा एवं जाटलूर नदी निकलती है। अभी हमने देखा कि हाँ, गुडरा और जाटलूर नदी क्या होती है? यहाँ से निकलती है। तीसरा पॉइंट क्या बोल रहा है? छत्तीसगढ़ का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान, इसलिए क्या बोलते हैं? छत्तीसगढ़ का मासिन राम कहते हैं। ठीक है, यही गलत है, सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान तो है, लेकिन क्या इसको मासिन राम बोलते हैं? नहीं, इसको बोलते हैं हम चेरापूंजी। ठीक है, क्या बोलते हैं? चेरापूंजी, छत्तीसगढ़ का चेरापूंजी। अब आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि चेरापूंजी और जो मासिन राम है ये भारत के किस राज्य में है, और ये जिस राज्य में है उस राज्य का गठन कब हुआ था, और वह भारत के किस नंबर का राज्य है। क्या बताना है आपको? जो मासिन राम और चेरापूंजी है ये किस राज्य में है, और ये जिस राज्य में है उस राज्य का गठन कब हुआ, और वह राज्य भारत के किस नंबर का राज्य है। ये क्या करना है आपको कमेंट सेक्शन में बताना है अभी। ठीक है, अगला, यहाँ खुरसेल घाटी में उच्च किस्म के सालवन पाए जाते हैं। ठीक है, खुरसेल घाटी तो है, लेकिन क्या सालवन पाया जाता है? नहीं, यहाँ पर क्या पाया जाता है? सागौन वन पाया जाता है। ठीक है, क्या पाया जाता है? सागौन वन पाया जाता है। ठीक है, तो तीसरा और चौथा जो कथन है वो क्या है? गलत है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा?
आंसर क्या निकालना है हम लोग को? सत्य नहीं है, मतलब अपने को असत्य कथन जानना है। ठीक है, क्या जानना है यहां पर? असत्य कथन। ठीक, क्या निकालना है? असत्य कथन। तो कौन कौन से कथन असत्य हैं? 3 और जो 4 है कथन वो क्या है? असत्य है। तो 3 4 किसमें है? डी में है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी हो जाएगा। क्लियर? चलो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। दंडकारण्य निम्न में से किस राज्य में विस्तृत नहीं है? जो दंडकारण्य है वो निम्न में से किस राज्य में विस्तृत नहीं है, ये आपको पूछा जा रहा है। ऑप्शन दिया है छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र। ठीक है, इसमें आपको पूछा क्या जा रहा है? नहीं है। इसी चीज को आपको ध्यान में रखना है। हम लोग हड़बड़ी में क्या करते हैं, पढ़ते हैं दंडकारण्य निम्न में से किस राज्य में विस्तृत, ठीक है, नहीं फिर दिखता नहीं हमको, हम लोग डायरेक्ट क्या देख लेते हैं, देख लेते हैं। फिर आप डायरेक्ट क्या लगा देंगे? छत्तीसगढ़ लगा देंगे। तो छत्तीसगढ़ में तो है नो डाउट, ठीक है, लेकिन छत्तीसगढ़ के अलावा ये जो दंडकारण्य है ये उड़ीसा और आंध्र प्रदेश राज्य में भी क्या है? विस्तृत है। ठीक है, और आपको पूछा क्या जा रहा है कि कहां विस्तृत नहीं है, तो कहां विस्तृत नहीं है? ये महाराष्ट्र राज्य में विस्तृत नहीं है। इसलिए दंडकारण्य वाले जो ये क्वेश्चन है इसमें आपका आंसर क्या होगा? महाराष्ट्र होगा। क्लियर है, समझ में आ गया? दंडकारण्य के पठार का विस्तार अब आप क्या बताएंगे, कहां कहां पर है? तो छत्तीसगढ़ के अलावा उड़ीसा एवं आंध्र प्रदेश राज्य में भी दंडकारण्य के पठार का विस्तार है। समझ में आ गया? ठीक, बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। गोलापल्ली पहाड़ी किस तहसील में है? अभी जस्ट मैंने पिछले वीडियो में बताया था आपको कि गोलापल्ली की जो पहाड़ी है ये कहां पर है। तो हम देखे थे कि जो गोलापल्ली की पहाड़ी है इसको अगर अपन अपन इधर बस्तर संभाग में देखें तो बस्तर संभाग के अंतर्गत एक जिला अपना क्या, सबसे दक्षिणी जिला सुकमा। ठीक है, क्या है सुकमा, क्या है हमारा जिला है। तो क्या अब इसमें सुकमा दिया है क्या आंसर में, ऑप्शन में सुकमा दिया है? नहीं दिया है। पूछा क्या जा रहा है? तहसील पूछा जा रहा है। सुकमा तहसील है क्या? तहसील है, लेकिन साथ में जिला भी है। ठीक है, तो इसमें पूछा क्या जा रहा है आपको? तहसील पूछा जा रहा है। चारामा, भोपालपट्टनम, दरभा, कोंटा। तो अगर आपको पता हो तो चारामा क्या है? कांकेर जिले में है। भोपालपट्टनम कहाँ है? बीजापुर में है। दरभा कहाँ है? बस्तर में है। बच गया है क्या? कोंटा। और कोंटा ही क्या है? तहसील है। तो कहां पर हो जाएगा? कोंटा तहसील में हो जाएगा। सुकमा जिले के कोंटा तहसील में क्या होगा आपका? गोलापल्ली पहाड़ी का विस्तार होगा। ठीक है, अब गोलापल्ली पहाड़ी सुकमा जिले में है, ये मैं आपको पिछले वीडियो में बताया ही था। तो यहां पर आप क्या कर लेंगे, आराम से इसको एलिमिनेट कर पाएंगे। चारामा कहां हो गया? कांकेर में हो गया। भोपालपट्टनम कहां पर हो गया? तो बीजापुर में हो गया। जब पहले वीडियो, सेकेंड वीडियो में जब थे अपन, तो मैंने आपको बताया था कि भोपालपट्टनम बीजापुर, ठीक है, छत्तीसगढ़ का पश्चिमी बिंदु है ना, भद्रकाली, भोपालपट्टनम, बीजापुर, छत्तीसगढ़ का क्या है? पश्चिमी बिंदु है। वैसे ही सुकमा के अंतर्गत जो कोंटा तहसील है वो क्या है? छत्तीसगढ़ का सबसे दक्षिणी स्थल है, ये भी बताया था। अब आप मुझको कमेंट सेक्शन में बताइए कि छत्तीसगढ़ के अंतर्गत उत्तरी और पूर्वी स्थल कौन कौन से हैं। स्थल का नाम बताना है आपको, साथ ही आपको क्या बताना है, तहसील का नाम बताना है और उसके साथ ही आपको जिले का भी नाम बताना है। ठीक है, ये आप अभी कमेंट सेक्शन में बताइए मुझे। ठीक, क्लियर है? इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी, कोंटा। गोलापल्ली की पहाड़ी किस दिशा में है, तो सॉरी किस तहसील में है, तो कोंटा तहसील में है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बस्तर के मैदान का विस्तार किन जिलों में है? अब आपको क्या पूछा जा रहा है? मैदान के बारे में पूछा जा रहा है। किसका मैदान? बस्तर का मैदान। इससे पहले हमने पढ़ा था बस्तर का पठार। बस्तर का पठार किस जिले में है? जल्दी बताइए कमेंट सेक्शन में, बस्तर का पठार किस जिले में? ठीक, जब तक अपन इस पर चर्चा करते हैं, बस्तर का पठार किस, सॉरी बस्तर का मैदान किन जिलों में? तो बीजापुर सुकमा, बस्तर कोंडागांव, बस्तर सुकमा, बस्तर बीजापुर। ठीक है, तो हमने क्या देखा था कि बस्तर और सुकमा जिले के अंतर्गत बस्तर के पठार का विस्तार है। ठीक है, किसका विस्तार है? बस्तर पठार का विस्तार है। और बीजापुर एवं सुकमा जिले में क्या है? बीजापुर एवं सुकमा जिले के अंतर्गत बस्तर के मैदान का क्या है? विस्तार है। ठीक है, किसका विस्तार है? बस्तर के मैदान का विस्तार है। क्लियर है? कहा किसका विस्तार है? तो बस्तर के मैदान का विस्तार है बीजापुर एवं सुकमा जिले में। ठीक, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। दंडकारण्य योजना, क्या पूछा जा रहा है? दंडकारण्य योजना किससे संबंधित है? चार ऑप्शन आपको दिए हैं, कौन कौन से हैं ऑप्शन? पहला, वन क्षेत्र के विकास में, ठीक है, किससे संबंधित है? तो वन क्षेत्र के विकास में संबंधित है, या दंडकारण्य के जनजातियों के विकास से संबंधित है, या पूर्वी पाकिस्तान के शरणार्थियों को दंडकारण्य में बसाने से संबंधित है, या और क्या दिया जा रहा है? ये आपको डी कर लेना है। ठीक है, ए हो गया है, इसको आप क्या करेंगे? डी करेंगे। ठीक, दंडकारण्य में बाहरी प्रवास को कम करने से, ये चार ऑप्शन है। और ये जो दंडकारण्य योजना है किससे संबंधित है ये आपको जानना है। लगा लिया आप अपना आंसर, जल्दी लगाइए। ठीक, बताइए बताइए जल्दी बताइए। नहीं पता, नहीं पता तो सुनिए। देखिए, जो दंडकारण्य योजना है इसके लिए अपन थोड़ा सा चलते हैं पीछे। भारत आजाद हो गया 1947 के अंतर्गत, और हमारा जो नालायक बेटा है पाकिस्तान, वो क्या कर देता है 1947-48 में ही हम पर आक्रमण कर देता है जम्मू कश्मीर वाले क्षेत्र में। हालांकि अपने बेटे को अपन बहुत ही झापड़ मारे और मारने के बाद उसको क्या कर लिए, पीछे भेज दिए। लेकिन जो हमारा नालायक बेटा है वो क्या कर लेता है, हमारा जो जम्मू कश्मीर का जो क्षेत्र है उसका एक क्षेत्र को क्या कर लेता है, अधिग्रहित कर लेता है। वही क्षेत्र क्या कहलाता है आज, पीओके, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर के नाम से जाना जाता है, पाक अधिकृत कश्मीर के नाम से जाना जाता है। ठीक है, अब इसके बाद जो हमारा नालायक बेटा है ये 1965 में फिर से हमारे ऊपर आक्रमण कर देता है। 1965 में फिर से हम इनको मारते हैं और 1965 में फिर मारकर अपन फिर से माफ कर देते हैं। पिता है हम तो पिता है, पिता का कर्तव्य क्या है, बच्चों को माफ कर देना। तो हम अपने नालायक बेटे को क्या कर दिए, फिर से माफ कर दिए। लेकिन ये जो हमारा नालायक बेटा है ये सुधरने का नाम ही नहीं ले रहा है। 1971 में क्या होने लगता है, जो हमारा नालायक बेटा है आज वर्तमान के अंतर्गत पाकिस्तान, और हमारा एक पोता भी है, ठीक है, जिसका नाम क्या है, बांग्लादेश। आज वर्तमान का क्या, बांग्लादेश है ना। तो जो हमारा बेटा है वो क्या करने लगता है, हमारे पोते के ऊपर बहुत ज्यादा अत्याचार करने लगता है। वहां के ऊपर, वहां के जितने भी नागरिक रहते हैं बांग्लादेश के अंतर्गत या उस समय का पूर्वी पाकिस्तान जो है उसके ऊपर क्या करने लगता है, वो अत्यधिक अत्याचार करने लगता है। अब पोता आया किसके पास, तो अपने दादा के पास। किसके पास, भारत के पास, है ना। तो भारत क्या करता है, अपने पोते की, मतलब पिता क्या कर रहा है, अपने पोते की सहायता कर रहा है। किससे सहायता कर रहा है, तो अपने बेटे से। बेटा कौन, पाकिस्तान, है ना। अब पाकिस्तान को यहां पर हम क्या करते हैं, फिर से मारते हैं, लगातार झापड़ी झापड़ मारते हैं, ठीक है। और इतना मारते हैं कि हमारा जो बेटा रहता है वो अपने 93,000 पाकिस्तानी सैनिकों के साथ क्या करता है, आत्मसमर्पण करता है, ठीक है। पाकिस्तान क्या करता है, अपने 93,000 पाकिस्तानी जो सैनिक रहते हैं 1971 के युद्ध में भारत ने क्या, भारत के समक्ष क्या करते हैं, आत्मसमर्पण कर देते हैं। तो जब उस समय का जो पाकिस्तान है, पश्चिमी पाकिस्तान जो आज वर्तमान का पाकिस्तान है, और उस समय का पूर्वी पाकिस्तान जो आज वर्तमान का बांग्लादेश है, तो जो पश्चिमी पाकिस्तान रहता है वो पूर्वी पाकिस्तान के ऊपर क्या करते रहता है, अत्याचार करते रहता है। तो वहां पूर्वी पाकिस्तान के अंतर्गत जितने भी निवासी रहते हैं वो शरण लेने के लिए क्या आते हैं, भारत में आते हैं। तो जब वो भारत आते हैं तो भारत के अंतर्गत एक दंडकारण्य योजना चलाई जाती है, ठीक है। और इस दंडकारण्य योजना में, ठीक है, कौन सी योजना में, दंडकारण्य योजना में के तहत जो पूर्वी पाकिस्तान के शरणार्थी रहते हैं उनको दंडकारण्य लाकर, मतलब आज वर्तमान का बस्तर संभाग लाकर कांकेर जिले के अंतर्गत पखांजूर में क्या किया जाता है, बसाया जाता है, ठीक है। तो समझ में आ गया आपको क्या है दंडकारण्य योजना? तो पूर्वी पाकिस्तान के शरणार्थियों को दंडकारण्य में बसाने से संबंधित है, है ना। आपको ये सब नहीं लगाना है, दंडकारण्य के जनजातियों के विकास में, दंडकारण्य में बाहरी प्रवास को कम करने से, ठीक है, ये सब चीज आपको क्या नहीं करना है, आंसर नहीं लगाना है। ध्यान में रखना है कि पूर्वी पाकिस्तान मतलब आज वर्तमान बांग्लादेश के जो शरणार्थी थे उनको भारत में लाकर कहां बसाया गया था, कांकेर के अंतर्गत पखांजूर में बसाया गया था दंडकारण्य योजना के तहत। ठीक, चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर।
बैलाडीला पहाड़ी के विषय में कौन से कथन जो है वो असत्य है, ये आपको जानना है। ठीक, पहला बोल रहा है यह पहाड़ी सबसे पुरातन शैलों से बना है। दूसरा बोल रहा है इस पहाड़ी पर एशिया का सबसे बड़ा लौह अयस्क का भंडार है। तीसरा बोल रहा है इसकी ऊंची चोटी नंदीराज, ठीक है, ऊंची चोटी क्या, नंदीराज छत्तीसगढ़ की दूसरी ऊंची चोटी है। चौथा क्या बोल रहा है, यहां से प्राप्त लौह अयस्क जापान निर्यात नहीं होता। ठीक, ये चार कथन दे दिए। चलो पहले पढ़ते हैं बैलाडीला पहाड़ी के बारे में। ठीक है, किसके बारे में पढ़ते हैं, पहले बैलाडीला पहाड़ी के बारे में पढ़ते हैं, फिर ये क्वेश्चन अपन बनाते हैं। ठीक है, तो बैलाडीला की पहाड़ी, बैलाडीला पहाड़ी, ठीक है, बैलाडीला जो पहाड़ी है अगर अपन देखें है ना, तो ये कहां पर है, तो ये आपका दंतेवाड़ा, और दंतेवाड़ा के बाद ये आपका बस्तर है ना। तो मैक्सिमम क्षेत्र इसका कहाँ विस्तृत है, तो दंतेवाड़ा जिले में है, और कुछ क्षेत्र कहाँ पर विस्तृत है, तो बस्तर जिले में है। ठीक है, तो विस्तार कहाँ पर इसका, विस्तार कहाँ, तो दंतेवाड़ा प्लस बस्तर जिला। ठीक है, मैक्सिमम विस्तार कहाँ पर, तो दंतेवाड़ा में। ठीक, अगला इसकी ऊंची चोटी, ठीक है, क्या देखना है अपने को, ऊंची चोटी क्या है, नंदीराज है। ठीक है, ऊंची चोटी क्या है, नंदीराज। और ये जो नंदीराज है इसकी हाइट कितनी है, 1210 मीटर है, हमने देखा था। और कहां पर है, तो ये दंतेवाड़ा में है। नंदीराज कहां पर, तो दंतेवाड़ा में है ना। नंदीराज जो चोटी है ये दक्षिण छत्तीसगढ़ की सबसे ऊंची चोटी है, दक्षिण छत्तीसगढ़ की सबसे ऊंची चोटी है, दक्षिण छत्तीसगढ़ की सबसे ऊंची चोटी। और ठीक है, क्या लिखना है आपको, दक्षिण छत्तीसगढ़ की सबसे ऊंची चोटी और छत्तीसगढ़ की दूसरी ऊंची चोटी है, छत्तीसगढ़ की दूसरी ऊंची चोटी है, ऊंची चोटी है। ठीक है, क्लियर है यहां तक। अब ये जो बैलाडीला की पहाड़ी है, है ना, बैलाडीला की ये जो पहाड़ी है, बैलाडीला पहाड़ी, ये बैलाडीला पहाड़ी के अंतर्गत ये भी क्या है, दंडकारण्य का भाग है। दंडकारण्य का भाग तो क्या, तो फिर यहाँ पर किसका विस्तार होगा, तो धारवाड़ चट्टान का विस्तार होगा। धारवाड़ चट्टान है तो क्या, लौह अयस्क का भंडार होगा। बैलाडीला पहाड़ी के अंतर्गत क्या, लौह अयस्क का भंडार है, लौह अयस्क का भंडार। ठीक है, अब ये जो लौह अयस्क का भंडार है यहां, इसका उपयोग, उपयोग नहीं पहले उत्पादन देखते हैं। ठीक है, इसका उत्पादन, उत्पादन करता है कौन, NMDC। ठीक है, कौन करता है, NMDC करता है। और NMDC इसको उत्पादित कर कहां लाता है, दंतेवाड़ा, है ना। दंतेवाड़ा के बाद ये जो लौह अयस्क है या जो ये आयरन ओर है, ठीक, इसको कहां भेजा जाता है, विशाखापट्टनम भेजा जाता है। ठीक है, कहां भेजा जाता है, विशाखापट्टनम बंदरगाह भेजा जाता है। और विशाखापट्टनम से निर्यात होके, ठीक है, क्या होके, निर्यात होके ये कहां पर जाता है, जापान जाता है। मतलब बैलाडीला की पहाड़ी का लोहा कहां पहुंचता है, जापान पहुंचता है। इसके अलावा उपयोग की बात करें तो इस पर्वत पहाड़ी से जो लौह अयस्क है इसका उपयोग स्वयं NMDC भी करता है और इसके अलावा नगरनार स्टील प्लांट भी करता है। नगरनार स्टील प्लांट, ठीक है, कौन करता है, नगरनार स्टील प्लांट भी करता है। साथ ही जो बैलाडीला की पहाड़ी है इससे एक नदी निकलती है, नदी का नाम है संखिनी नदी। ठीक है, कौन सी नदी, संखिनी नदी। ठीक है, बैलाडीला की पहाड़ी से कौन सी नदी निकलती है, तो संखिनी नदी निकलती है। अब संखिनी नदी जो है इसके जल में लोहे की मात्रा अधिक है, जल में लोहे की मात्रा अधिक है। ठीक है, जिसके कारण जल का रंग जो है वो क्या हो चुका है, लाल हो चुका है, जल लाल रंग का हो चुका है। इसलिए स्थानीय भाषा के अंतर्गत या स्थानीय जो आदिवासी है वहां के, वो इस नदी को लाल नदी भी कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं, लाल नदी भी कहते हैं। इसके अलावा ठीक है, ये जो संखिनी नदी है ये छत्तीसगढ़ की सबसे प्रदूषित नदी है, छत्तीसगढ़ की सबसे प्रदूषित नदी।
ठीक, क्या है ये? छत्तीसगढ़ की सबसे प्रदूषित नदी है। अब ये जो डंकनी नदी है, सॉरी ये जो संखनी नदी है, ये संखनी नदी दंतेवाड़ा के अंतर्गत, ठीक है, दंतेवाड़ा के अंतर्गत तराला ग्राम में, कहां पर? तराला ग्राम में क्या करती है ये नदी जो है, ये संखनी जो नदी है ये डंकनी नदी से मिल जाती है। ठीक है, किस नदी से मिल जाती है? संखनी नदी जो है ये डंकनी नदी से मिल जाती है। इन दोनों नदियों का संगम होता है कहां पर? दंतेवाड़ा के अंतर्गत तराला ग्राम में। और इसी संगम पर 1324 में दंतेश्वरी मंदिर का निर्माण कराया गया था। ठीक है, किसका निर्माण कराया गया था? दंतेश्वरी मंदिर का निर्माण कराया गया था। किसके द्वारा कराया गया? तो अन्नम देव के द्वारा। ठीक है, किसके द्वारा? अन्नम देव के द्वारा। अन्नम देव कौन थे? तो ये छत्तीसगढ़ के अंतर्गत काकतीय वंश के संस्थापक थे। क्लियर है बैलाडीला पहाड़ी के बारे में चीजें आपको? ठीक, अब चलते हैं अपने क्वेश्चंस की ओर। बैलाडीला पहाड़ी के विषय में कौन सा कथन जो है वह असत्य है? पहला क्या, यह पहाड़ी सबसे पुरातन शैलों से बना है, बिल्कुल सही है ये। यह पहाड़ी क्या है? बिल्कुल पुरातन शैलों से बना है, आर्कियन धारवाड़ चट्टानों से बना है जो कि सबसे पुरानी चट्टानें हैं। ठीक, दूसरा, इस पहाड़ी पर एशिया का सबसे बड़ा लौह अयस्क का भंडार है, यह भी बिल्कुल सही है। इस पहाड़ी पर एशिया का सबसे बड़ा, एक स्थान पर एशिया का सबसे बड़ा क्या है? लौह अयस्क का भंडार है। तीसरा, इसकी ऊंची चोटी नंदीराज छत्तीसगढ़ की दूसरी ऊंची चोटी है। ठीक है, यह भी सही है। इसकी ऊंची चोटी जो नंदीराज है ये छत्तीसगढ़ की क्या है? दूसरी ऊंची चोटी है, है ना। और दक्षिण छत्तीसगढ़ की क्या है? सबसे ऊंची चोटी है। इसके अलावा यहां से प्राप्त लौह अयस्क जापान निर्यात नहीं होता, तो ये ऑप्शन क्या है? गलत है। यहां से जो प्राप्त लौह अयस्क है वो क्या होता है? जापान निर्यात होता है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? डी। ठीक है, असत्य कथन क्या है? तो डी। ठीक, बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगला, बैलाडीला के विषय में निम्न कथनों पर विचार करना है अपने को। ठीक है, इस पहाड़ी पर लौह अयस्क का भंडार है, होगा ही, दंडकारण्य के पठार का हिस्सा है तो लौह अयस्क तो पाया ही जाएगा। ठीक है, अगला, यहाँ का लौह अयस्क मुंबई बंदरगाह से जापान निर्यात होता है, तो मुंबई बंदरगाह से होता है क्या जापान निर्यात? ये नहीं, अभी ही हमने जस्ट देखा कि दंतेवाड़ा से यहाँ का लौह अयस्क कहाँ जाता है? तो वो जाता है विशाखापट्टनम बंदरगाह, और विशाखापट्टनम बंदरगाह से इसको कहाँ भेजा जाता है? तो जापान भेजा जाता है। ये कथन क्या है? गलत है। अगला, इस पहाड़ी से डंकनी नदी का उद्गम है, है क्या? बिल्कुल नहीं है। इस पहाड़ी से डंकनी नदी का उद्गम नहीं है, इस पहाड़ी से संखिनी नदी का उद्गम है। कौन से नदी का उद्गम है? संखिनी नदी का उद्गम है। ठीक है, डंकनी जो नदी है, ये जो डंकनी नदी है ये डांगरी डोंगर पहाड़ी से निकलती है। डांगरी डोंगर पहाड़ी। ठीक, डंकनी नदी कहां से निकलता है? तो डांकरी डोंगर पहाड़ी से निकलता है। और चौथा क्या बोल रहा है, यहां से प्राप्त लौह अयस्क का उपयोग एनएमडीसी करता है। ये सही है, एनएमडीसी उपयोग करता है, अभी देखा था हमने। इसके अलावा और कौन करता है? तो नगरनार स्टील प्लांट भी क्या करता है, इसका उपयोग करता है। अब अपने को क्या जानना है यहाँ पर, सत्य कथन जानना है, सही कथन जानना है। तो क्या क्या सही हो जाएगा आपके पास? यहां से प्राप्त लौह अयस्क का उपयोग एनएमडीसी करता है, ये सही हो गया। इस पहाड़ी पर लौह अयस्क का भंडार है, ये भी सही हो गया। और 2 3 क्या है, गलत है। मतलब ऑप्शन में क्या आ जाएगा आपका 1 और 4। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका ए। ए क्या है, इसका आंसर है। ठीक, बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। कोटरी नदी बेसिन दंडकारण्य के किस दिशा में है? ठीक है, कोटरी नदी बेसिन क्या पूछा जा रहा है आपको, दंडकारण्य के किस दिशा में है। ठीक है, तो जो कोटरी नदी है वो मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी के अंतर्गत राजरा पहाड़ी से निकलती है। ठीक है, किस पहाड़ी से निकलती है? तो राजरा पहाड़ी से निकलती है। और जो कोटरी नदी है मोहला मानपुर से होते हुए यहाँ कांकेर और नारायणपुर के अंतर्गत क्या करता है, कोटरी बेसिन का निर्माण करता है। अब पूछा क्या जा रहा है आपको, दंडकारण्य के किस दिशा में है? तो दंडकारण्य के किस दिशा में है? तो ये दंडकारण्य के उत्तर पश्चिम दिशा में है। किस दिशा में है? उत्तर पश्चिम दिशा में है। अगर इसी को आपको संपूर्ण छत्तीसगढ़ के सापेक्ष पूछ ले तो तब आप क्या बताएंगे कि छत्तीसगढ़ के सापेक्ष कौन सी दिशा में आ जाएगा? तो दक्षिण पश्चिम दिशा में आ जाएगा। लेकिन दंडकारण्य के सापेक्ष कौन सी दिशा में है? तो ये उत्तर पश्चिम दिशा में है। ठीक है, दंडकारण्य के सापेक्ष कौन सी दिशा में है? तो उत्तर पश्चिम दिशा में है। क्लियर? देखते हैं अगला क्वेश्चन अपना। गोदावरी व सबरी नदी का मैदान समुद्र तल से, ठीक है, कहां से? तो समुद्र तल से कितनी ऊंचाई पर है? 300 मीटर से कम, 300 मीटर से अधिक, 400 मीटर और 500 मीटर। ठीक है, क्या 300 मीटर से कम, 300 मीटर से अधिक, 400 मीटर और 500 मीटर। ठीक है, तो लगाइए आप अपना आंसर, सोचिए इसके बारे में। ठीक है, कितना सोच पाते हैं और पता हो करेक्ट तभी क्या करेंगे आप, ऐसे क्वेश्चन का आंसर देंगे, और नहीं पता हो तो चुप क्या कर देंगे, इसको छोड़ देना है आपको, क्या बोल के, जय श्री राम बोल के। ठीक है, तो इसका आंसर है 300 मीटर से कम। गोदावरी और सबरी नदी का जो मैदान है वो समुद्र तल से कितनी ऊंचाई पर है? तो 300 मीटर से कम की ऊंचाई पर है। ठीक, बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। गड़िया महोत्सव किस माह और किस जिले में होता है? मैंने जस्ट अभी पिछले वीडियो में बताया था गड़िया महोत्सव के बारे में कि ये किस माह में होता है और किस जिले के अंतर्गत होता है। सबसे पहले आप मुझे बताइए कि गड़िया पहाड़ कौन से जिले में है, किस जिले में है, बताइए जल्दी। बिल्कुल बिल्कुल, किस जिले में है? तो ये जो है कांकेर जिले में है। ठीक है, किस जिले में है? तो ये कांकेर जिले में है।
ठीक, ये तो आपको समझ में आ रहा होगा, चारों ऑप्शन में कांकेर है। ठीक, तो किस जिले में है? कांकेर जिले में है। और ये जो गड़िया महोत्सव है ये किस माह में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है सितंबर माह में। अभी हमने बताया था कि सितंबर माह के अंतर्गत कांकेर का जो गड़िया पहाड़ है वहां पर गड़िया महोत्सव मनाया जाता है। चलो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगला और आज का हमारा आखिरी प्रश्न, निम्न में से कौन सा पहाड़ी बीजापुर में स्थित नहीं है? क्या पूछा जा रहा है आपको? निम्न में से कौन सा पहाड़ी बीजापुर में स्थित नहीं है? ऑप्शन क्या क्या दिया है? अलबका पहाड़, अलबामा पहाड़ी, गोलापल्ली पहाड़ी और उसूर की पहाड़ी। ठीक, मैंने बताया था आपको कि बीजापुर के अंतर्गत कौन कौन से पहाड़ हैं, तो अलबका, अलबामा और उसूर के पहाड़ किसके हिस्से हैं? बीजापुर जिले के हिस्से हैं। और साथ ही जो गोलापल्ली की पहाड़ी है ये किसका हिस्सा है? तो ये सुकमा जिले के अंतर्गत विस्तृत है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? गोलापल्ली की पहाड़ी। क्लियर है, समझ में आ गया? ठीक है, इस तरह हमारा बस्तर के अंतर्गत जो पर्वत पठार वाला क्षेत्र है वो भी क्या हो जा रहा है? कंप्लीट हो जा रहा है। आने वाले वीडियो में अगला जो हमारा वीडियो होगा उसमें हम छत्तीसगढ़ के पठारीय क्षेत्र, जिसमें पेंड्रा का पठार, लोरमी का पठार, पूर्वी सीमांत उच्च भूमि, इसके अलावा पाट प्रदेशों के बारे में क्या करेंगे, अध्ययन करेंगे। धन्यवाद, बने रहिए हमारे एमसीक्यू सीरीज में, जिसमें हम क्या करा रहे हैं आपका एमसीक्यू के माध्यम से ही संपूर्ण cgpsc प्रारंभिक परीक्षा के पाठ्यक्रम की तैयारी करा रहे हैं। धन्यवाद।